गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम अपना पढ़ेंगे चैप्टर फोर एसएसटी का चैप्टर फोर जिसका नाम है द वेस्टर्न डेजर्ट तो स्टार्टिंग करेंगे हम डेजर्ट की डेफिनेशन से। तो पहले पढ़ेंगे हम डेजर्ट की डेफिनेशन क्या है। हम उसके अकॉर्डिंग देखें तो a desert is an unproductive land which may be hot और कोल्ड अनप्रोडक्टिव लैंड है जो हॉट भी हो सकती है और कोल्ड भी हो सकती है। तो जो हॉट डेजर्ट होते हैं वो ड्राई और सैंडी होते हैं और जो कोल्ड डेजर्ट्स होते हैं वो आइसी और ड्राई होते हैं। मतलब ड्राई तो दोनों होते हैं, वहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है, लेकिन जो हॉट डेजर्ट होंगे वहाँ पर रेत ज़्यादा होगी और जो कोल्ड डेजर्ट होंगे वहाँ पर बर्फ़ होगी। In India desert are found towards the west of the Aravalli hills in Rajasthan. अब आपको पता होना चाहिए कि इंडिया का जो मैप है उसके वेस्ट साइड पे है, यहाँ पर राजस्थान का एरिया पड़ता है, ठीक है। अब राजस्थान के भी अगर हम वेस्ट में देखें तो अरावली हिल्स हैं। तो अरावली हिल्स जो है राजस्थान की, इसको ये जो पूरा रीजन है इसको हम जानते हैं ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से या फिर थार डेजर्ट के नाम से। It is located towards the west of the northern plains. अब नॉर्दर्न प्लेन्स हमने पढ़ा था पिछले उसमें, आपको मैंने बताया था कि ऊपर की साइड जो है नॉर्दर्न प्लेन्स होते हैं, ठीक है। तो अब अगर हम देखें तो यहाँ वेस्ट साइड में, नॉर्दर्न प्लेन्स के वेस्ट साइड में ये जो एरिया है राजस्थान वाला, यहाँ पे आपको मिलेंगे डेजर्ट। इसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, great desert and little desert. The great desert extends from the Rann of Kutch beyond the Luni river northward. The whole of the Rajasthan Sind frontier runs through it. तो जो स्टार्टिंग है वो जो ग्रेट डेजर्ट है कहाँ से कहाँ तक है, Rann of Kutch, Kutch Rann of Kutch Gujarat की साइड पड़ता है। तो गुजरात के जो रन ऑफ कच्छ है वहाँ से लेकर लूनी रिवर तक, जो कि नॉर्थ साइड की तरफ, इस साइड की तरफ है। The whole of Rajasthan Sind frontier runs through it. जो सिंध फ्रंटियर नाम की जो पूरा जो एरिया है वो राजस्थान का इसके आसपास ही है। The little desert extend from, अब ग्रेट डेजर्ट तो रन ऑफ कच्छ से लेकर लूनी रिवर तक था, अब द लिटिल डेजर्ट एक्सटेंड्स, अब लूनी रिवर के दूसरी साइड ये जो लिटिल डेजर्ट है ये लूनी रिवर से जैसलमेर और जोधपुर के बीच का जो पूरा एरिया है वो आपका लिटिल डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। The northern waste dry and rocky land. तो जहाँ जो एरिया है वहाँ पे आपको मिलेंगी dry and rocky land. It covers over two lakh square kilometre area spread in both India and Pakistan. ये इंडिया में भी है और पाकिस्तान में भी। आपको पता है कि जैसलमेर के साइड बॉर्डर है इंडिया और पाकिस्तान का।
क्लाइमेट एंड वेजिटेशन लाइफ अब यहाँ की लाइफ कैसी होती है, यहाँ का वेजिटेशन कैसा होता है, क्या हम उगा सकते हैं, यहाँ पर क्या क्या होता है। तो जो थार डेजर्ट का लाइफ का एक्सपीरियंस है वो बहुत extreme type of climates climate कैसा रहता है वहाँ पर बहुत एक्सट्रीम है, क्योंकि गर्मियों में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और सर्दियों में ठंड बहुत ज़्यादा होती है। The reason behind this is quick changes of temperature is that sand heats up during the day and cools down fast during the night. अब क्या होता है कि जब धूप पड़ती है तो रॉक्स पे बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है, रेत पे बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है, तो वो बहुत ज़्यादा गर्मी प्रोड्यूस करती है। ऐसा ही शाम को जब धूप चली जाती है, ठंडक आना शुरू होती है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत जल्दी, बहुत फास्ट तरीके से ठंडा होना स्टार्ट कर देती हैं। Since there is very little rainfall it is dry and hot. क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होती है, बहुत कम मात्रा में बारिश होती है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी और ड्राई रहता है। Many plants grow in this sandy oil. Plants तो बहुत ज़्यादा ग्रो होते हैं और कौन कौन से होते हैं पढ़ते हैं। Scattered bushes and few thorny and shrubs are found है। श्रब्स कांटेदार, थॉर्नी भी कांटेदार, जो कांटेदार होती है पत्थर चट्टा हो गया, कैक्टस हो गया, आप ये नागफनी बोलते हैं हम लोग, ठीक है, और बहुत सारी अलग अलग तरीके की झाड़ियाँ, ये सब यहाँ पे ज़्यादा होती हैं। As the land is dry and the vegetation is scarce, dust storms are common when the hot wind blows. अब क्योंकि यहाँ पे मिट्टी है, रेत है बहुत ज़्यादा, तो जब हवा चलती है तो रेत के तूफान बहुत ज़्यादा यहाँ पर आते हैं, ठीक है। तो जब रेत उड़ती है तो वो छोटे छोटे पहाड़, मिट्टी के छोटे छोटे पहाड़ इकट्ठे कर देती है एक जगह से दूसरी जगह। हवा के साथ उड़ेगी, एक स्थान से उड़ के दूसरे स्थान पे जाके वह रुक जाएगी, तो वो छोटे छोटे जो पहाड़ इकट्ठे कर देती है मिट्टी के, उन्हें हम कहते हैं सैंड ड्यून्स के नाम से जानते हैं। Sand dunes do not remain in one place. अब क्योंकि फिर आंधी आएगी तो वो जो मिट्टी का जो पहाड़ बना वहाँ से मिट्टी उड़ के फिर दूसरी जगह चली जाएगी, तो ये एक जगह नहीं रहते, ये हवा के साथ उड़ते रहते हैं। There is no permanent river in Thar desert. जो थार डेजर्ट का जो एरिया है वहाँ पे कोई परमानेंट रिवर नहीं है। Thus there is always shortage of water supply. Village women have to cover long distance to get water for daily use. To solve the problem of water scarcity, the government of India set up Rajasthan canal. अब क्योंकि यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, इसलिए जो लेडीज़ हैं वहाँ के गाँव की, उन्हें बहुत दूर दूर पैदल चल के जाना पड़ता है पानी के लिए। और यहाँ पे कोई परमानेंट रिवर भी नहीं है जिसके लिए यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी रहती है। तो गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने राजस्थान कैनल का जो स्टार्टिंग किया है, इसको हम इंदिरा गांधी कैनल के नाम से भी जानते हैं, जो कहाँ से पानी लेकर आती है, रिवर सतलज से।
लास्ट फ्यू चैप्टर्स में हमने आपको बताया था कि रिवर सतलज बहती है पंजाब में, ठीक है। तो पंजाब के साइड से ये पानी लेकर आती है और डेजर्ट में लाकर आ, लोगों की मदद कर रहा है ये Indira Gandhi canal. The canal help help farmers to grow different crops such as wheat, jowar, bajra and it has made large parts of Rajasthan green. अब क्योंकि यहाँ पे पानी आ रहा है तो लोग अलग-अलग तरीके की जो फसलें हैं उन्हें भी उगा पा रहे हैं, जिनमें से गेहूँ, ज्वार और बाजरा मेन है। और अब काफ़ी जो एरिया है राजस्थान का वो ग्रीन होने लग गया है। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन इंदिरा गांधी कैनाल जब से स्टार्ट हुआ है तब से पानी आने लगा है और लोग अपने खेतों में पानी दे सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे life in the desert region. अब ये जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था climate and vegetation and life. अब हम प्रॉपर जो पढ़ेंगे कि यहाँ के लोगों की लाइफ कैसी है। The life in the desert region is very harsh because of adverse climate with extreme temperatures, scanty rainfall and scarcity of water. क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है, फिर जब ठंड पड़ती है तो वो भी बहुत ज़्यादा पड़ती है, बारिश बहुत कम होती है, पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, तो यहाँ के लोगों को रहने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। People are settle mostly around the oasis. Oasis क्या है? Where they can get water and carry out farming. अब हम पढ़ते हैं कि ओएसिस क्या है। लोग जो है ओएसिस के आसपास ही रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। Oasis is a place in the desert where the underground water comes up to the surface of earth. अब एक जगह मान लीजिए आप कह सकते हैं कि जैसे कुओं में अंडरग्राउंड पानी आ जाता ना, इसी तरीके से खुदाई करके एक पॉन्ड टाइप में बनाया जाता है जहाँ पर जो अंडरग्राउंड वाटर होता है वह ऊपर सतह पर आ जाता है, ठीक है। ऐसे ही ओएसिस फॉर्म किए जाते हैं। तो जब ओएसिस फॉर्म किए जाते हैं राजस्थान में तो लोग उसके आसपास ही रहना पसंद करते हैं क्योंकि पानी की बहुत ज़्यादा कमी वहाँ पर है। People rear sheep, camel, goat and cattle. Cattle माने मवेशी, ये सब जो हैं इनको झुंड में अगर हम कहें तो कैटल बन जाते हैं। Some people travel from one place to another in search of food for themselves and their cattle. अब कुछ लोग क्या है जगह जगह ट्रैवल करते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह, जहाँ खाना मिल गया वहाँ रहे, जहाँ काम मिल गया थोड़ा टाइम काम किया, उसके बाद खाने की खोज में और दूसरी जगह चले गए। They do not have permanent homes. इनके पास कोई परमानेंट घर नहीं होते, इनको हम जानते हैं बंजारास के नाम से। ये जो बंजारा होते हैं जगह जगह से ट्रैवल करते रहते हैं, इनका खाना पीना बनाने का सारा सामान इनके साथ ही होता है और ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते रहते हैं। They travel on camels across the desert in groups called caravan. अब ये जो डेजर्ट में है कैमल के थ्रू, क्योंकि डेजर्ट का आपको पता है the ship of desert is camel, camel को शिप, डेजर्ट के शिप के नाम से जाना जाता है, तो ये उसी से ट्रैवल करते हैं वहाँ पे और इनके ग्रुप्स को कहा जाता है caravan. People living in desert travel on camels और in carts pulled by the camels. The camel also known as the ship of desert. जो आपको बताया अभी, ये लोग इसी से ट्रैवल करते हैं, इसलिए इसको शिप ऑफ डेजर्ट के नाम में से जाना जाता है।
और क्योंकि कैमल यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा यूजफुल एनिमल है। It provides milk. Camel hair is use to make clothes and its skin to make tents. अब एक तो ये रहा कि ट्रैवल करने के लिए यूज़ किया, इसके अलावा दूध भी मिलता है। कैमल के हेयर से कपड़े बनाए जा सकते हैं, उसके स्किन से टेंट बनाए जा सकते हैं। The camel is also use to plough the field, draw water from the wells. कुओं से पानी खींचने के लिए, खेती करने के लिए, खेतों की जुताई करने के लिए, सभी तरीके से राजस्थान को इसमें, राजस्थान में इसको यूज़ किया जाता है। The people of desert region, अब वहाँ के लोग कैसे हैं? The people are highly skilled in handicraft such as stone work, tie and dye, embroidery, Bidri work, stone carving. Stone जो पत्थरों में जो कारीगरी की जाती है उसको बिदरी वर्क कहते हैं। और एम्ब्रॉयडरी तो आपको पता है धागे की जो कढ़ाई होती है उसको कहते हैं। टाई एंड डाई ये होता है अलग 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 कलर्स के बहुत एक अच्छा स्क्रिप्ट टाइप में बना दिया जाता है, बहुत सुंदर डिज़ाइन सिर्फ रंगों से ही दी जाती है, उसको हम बोलते हैं tie and dye. The handicraft products are exported to other parts of the world. दुनिया के अलग अलग जगह इन लोगों के हैंडीक्राफ्ट वर्क जाते हैं। The people of Rajasthan love to wear colourful clothes. The man wear dhoti, kurtas and colourful turban. जो यहाँ के लोग हैं बहुत रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं, मैन धोती पहनते हैं, कुर्ता पहनते हैं और सर पे एक रंग बिरंगी पगड़ी बांधते हैं। Women wear ghagra, cholis and odhnis. ये जो ड्रेसेस हैं सारी, आपका घाघरा, चोली और ये ओढ़नी, ठीक है। Both man and women cover their head to protect themselves from scorching sun. क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा रहती है इसलिए वो लोग अपने सर पे कोई ना कोई कपड़ा हमेशा डाल के रखते हैं जो उनको डायरेक्ट धूप से बचा के रखे। ये जो टर्बन है ये शौक के लिए नहीं बांधी जाती, ये बात बांधी जाती है स्कॉर्चिंग सन के लिए। अब वो वहाँ का एक ट्रेडिशन बन चुका है। Jainism and Hindus are Hinduism are the major religion of the people of Rajasthan. जो जैनी लोग हैं और हिंदू जो वहाँ के मेन धर्म हैं, जैन और Hindu. The main festival celebrated by Rajasthanis are the Gangaur, Teej, Holi, Dussehra, Diwali and Eid. ये तो सब कॉमन ही है, लेकिन तीज और गणगौर वहाँ के पर्सनल रीजनल फेस्टिवल्स हैं। They have a great passion for music and dance. The main folk dance are Ghoomar, Kachchi Gauri, Chari, fire etcetera. Ghoomar तो आप सभी को पता ही है कि वहाँ का फेमस है। कच्ची गोरी और चारी और फायर डांस एक एक्ट होता है, आप लोग चाहें तो यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं इसके फोक डांसेस के बारे में, तो आप अच्छे से समझ पाएंगे। Jaipur is the capital city of Rajasthan. अब राजस्थान का कैपिटल क्या है? जयपुर, जिसको हम पिंक सिटी के नाम से भी जानते हैं। Other big towns and cities are, अब इसके और भी बहुत सारे शहर हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, बड़े हैं, अजमेर, कोटा, उदयपुर, जोधपुर, जैसलमेर एंड बीकानेर। ये सारे किसी न किसी वजह से फेमस हैं। The region also has a number of forts and places palaces. अब आपको पता होगा कि राजस्थान का नाम राजस्थान इसलिए पड़ा है क्योंकि वह राजा सबसे ज़्यादा वहाँ पे हुए हैं। इसलिए वहाँ पे आपको फोर्ट्स, किले और महल बहुत सारे मिल जाएँगे। आमेर का किला, नाहरगढ़ का किला, ये सारे राजपूत किंग्स जो थे उन सबके महल और किले हैं। तो ये आपका चैप्टर यहाँ पे वेस्टर्न डेजर्ट ख़त्म होता है और आपका सिलेबस भी आपका इस पर ख़त्म हो रहा है। इसके बाद आपको वर्ड मीनिंग वगैरह दे जाएँगे। तो अभी मैं आपको इसकी बुक एक्सरसाइज सेंड कर दूँगी, तो आप लोग इसको करिएगा। Okay, thank you.